आज बात करेंगे नेचुरल रेटिनॉल के सब्स्टिट्यूट की। ये तो मैं नहीं कहूँगा कि ये रेटिनॉल है, ये रेटिनॉल के ना तो स्ट्रक्चर जैसा है, बल्कि ये functional analog जो कार्य रेटिनॉल करता है उसी के जैसा कार्य करने वाला एक मेटाबोलाइट जिसको Bakuchiol कहते हैं, इसके अंदर पाया जाता है। और विटामिन ए का ये रेटिनॉल जो होता है सोर्स होता है, और Bakuchiol भी वही कार्य करता है जो रेटिनॉल करता है। ये जो प्लांट आप देख पा रहे हैं इसको Black jack, ये जो है इसको Black jack या Bidens pilosa, ये Asteraceae कुल का है। वाइट इसके फ्लावर्स आप देख रहे होंगे। ये बहुत ही अच्छा medicinal प्लांट है। इसके अंदर बहुत सारे ट्राइटर्पिनॉइड्स, सेपोनिन्स और पॉलीएसिटाइलिनिक ग्लाइकोसाइड पाए जाते हैं। कुमेरिन्स, सेस्क्यूटर्पिन और डाइटर्पिन भी इसके अंदर पाए जाते हैं। यह प्लांट अगर घाव ना भर रहे हों तो इनके पत्तों को पीसकर घाव पे लगाने से घाव आसानी से भर जाते हैं। और अगर फोड़े या फुंसी हों तो पत्तों को पीसकर उनके ऊपर लगा दीजिए, फोड़े फुंसी 2 से 3 दिन में आसानी से ठीक हो जाते हैं। गठिया की समस्या हो तो 10 से 15 ml इन्हीं पत्तों का जूस बनाकर पी लेना चाहिए। और अगर कहीं सूजन भी हो रही हो तो इन पत्तों की पुलटिस बांध देनी चाहिए, जैसे घुटनों के दर्द में, रूमेटिज्म में, आर्थराइटिस में बहुत कॉमनली ऐसा हो जाता है। कानों का दर्द हो तो इसका सुरस बनाकर कानों में 2 से 3 ड्रॉप डाल देनी चाहिए। यह डायूरेटिक का कार्य करता है और ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल रखता है। ध्यान ये रखना है कि प्रेगनेंसी के समय इसको नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा मात्रा में कुमेरिन्स पाए जाते हैं जो कि वही कार्य करते हैं जो वारफरिन करता है। यह एक ब्लड थिनर है, एंटीकोगुलेंट है। तो नेचुरल पाए जाने वाले 3 हमने आपको अभी तक ब्लड थिनर बताए हैं, उसमें से एक प्लांट ये भी है। इसके अलावा जो phytanic acid होता है, phytanic acid भी एंटी रिंकल जो कि एजिंग से प्रिवेंट करने वाला होता है। phytanic acid naturally आप एनिमल फैट के अंदर पाते हैं, उसमें पाया जाता है। इस जो प्लांट का जो बीज होता है उसके अंदर phytanic acid पाया जाता है। phytanic acid skin के ऊपर जो पिगमेंटेशन होती है, हाइपर पिगमेंटेशन, उससे हमें निजात दिलाता है, उसको ये कम करता है। तो ये इस प्लांट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ के लिए, एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज़ के लिए, इम्यूनोमॉड्यूलेटरी एक्टिविटीज़ के लिए, और यह हेपेटोप्रोटेक्टिव है, हाइपोटेंसिव है। अब अगर हम एनिमल्स में बात करें तो साथियों क्या होता है कि अगर पशु समय के साथ साथ एजिंग प्राप्त कर लेते हैं, जिसके कारण बच्चे होने के बाद जेर डालने में या आंव गिरने में बहुत लंबा समय लगाते हैं, तो ऐसे पशुओं को आप इस पूरे प्लांट का काढ़ा बनाकर उसमें गुड़ मिलाकर सेवन कराइए। आधे घंटे के अंदर पशु सहजता से आंवल गिराने में और जेर गिराने में सक्षम हो जाते हैं। ये बहुत अच्छा प्लांट है। एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज़ पे अभी आजकल ये इस प्लांट पे काफ़ी शोध हो चुका है। और जो इसके अंदर टर्पिनॉइड्स होते हैं, बेसिकली क्या है कि इसके अंदर मीरोटर्पिन कहना ज़्यादा उचित होगा। मीरोटर्पिन होते हैं जो पार्शियली टर्पिन लाइक स्ट्रक्चर होता है, लेकिन उनको ट्रू टर्पिन हम लोग नहीं कह सकते। इस प्रकार से आप इस प्लांट को अपने दैनिक जीवन में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो अपने साथियों के साथ शेयर कीजिए, साझा कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।